लास्ट की वीडियो में हमने मैप्स को डिस्कस किए थे उसके काफी सारे वर्जन डिस्कस किए थे मैप्स के, कि नॉर्मल मैप्स क्या होते हैं, अनऑर्डर्ड मैप्स क्या होते हैं, एंड थोड़ा सा ब्रीफ इंट्रोडक्शन मैंने तुम्हें मल्टी मैप का भी दिया था कि उनमें क्या होता है, एंड बताया था कि इनकी इंटरनल इंप्लीमेंटेशन कैसे होती है, तुम कौन कौन से फंक्शन यूज कर सकते हो, किस केस में क्या कीज रख सकते हो। एंड इस वीडियो में भी हम different different version of sets discuss करेंगे, उनके फंक्शन डिस्कस करेंगे, एंड काफी सिमिलर होते हैं sets मैप्स के रिस्पेक्ट में। तो अगर तुम्हें लास्ट का मैप्स वाला वीडियो नहीं देखा है तो सबसे पहले वो जाके देख लो, क्योंकि उसमें काफी सारी जो एल्गोरिदम्स वाली चीजें मैंने डिस्कस की हैं कि मैप्स कैसे इंप्लीमेंट होते हैं, वो sets के लिए भी सेम ही है। एंड मैं दोबारा वो सारी चीजें sets के केस में एक्सप्लेन नहीं करने वाला हूं, तो सबसे पहले वो वीडियो जाके देख लो, मैं यहाँ पे आई बटन में लिंक छोड़ दूंगा। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है रमन, स्वागत है आपका competitive programming course के एपिसोड 27 में। एंड शुरू करते हैं हम sets से। तो sets होते क्या हैं? तो मैप्स क्या होते थे, हम की और वैल्यू स्टोर करते थे, राइट। मैप क्या करते थे, एक पेयर को स्टोर करते थे। पेयर की पहली चीज क्या थी, एक की, एंड उसको एक मैपिंग क्रिएट करते थे वैल्यू से, ठीक है। अब sets क्या होते हैं ना, मैप्स में से अगर तुम वैल्यू वाला पार्ट हटा दोगे, मैप्स में से वैल्यू वाला पार्ट हटा दोगे तो सिर्फ कीज बच गई, उसको हम बोलते हैं sets. तो sets क्या करते हैं, बेसिकली एक कीज का SET होता है। तो मैप, जैसे मैथ्स में क्या होता है, मैथ्स में SET क्या होता है, नंबर का SET, तो बस एक नंबर्स का SET होता है ना, यूनिक नंबर्स का SET, ये होता है SET. वैसे ही प्रोग्रामिंग में भी SET सेम ही चीज रिप्रेजेंट करता है, कलेक्शन ऑफ सम एलिमेंट्स, उसको हम बोलते हैं sets. बेसिकली मैप्स में से वैल्यू वाला पार्ट हटा दो, तो वैल्यू वाला पार्ट हटा के जो बाकी बच जाएगा उसको हम बोलते हैं sets. तो sets मैप्स के काफी सिमिलर होते हैं उस रिस्पेक्ट में। तो तीन टाइप्स ऑफ sets हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। पहला तो होता है normal sets, जैसे नॉर्मल मैप्स थे। दूसरा होता है unordered SET, जैसे अनऑर्डर्ड मैप्स थे। एंड तीसरा होता है multisets, जैसे मल्टी मैप्स थे। एंड मल्टी मैप्स का तो तुम्हें मैंने बेसिक इंट्रोडक्शन दिया था क्योंकि वो ज्यादा यूज नहीं होते, but multi sets on the other hand काफी अच्छे से यूज होते हैं competitive programming में, मैंने खुद ने काफी यूज किया है उनका। तो multisets तो हम अच्छे से एक्सप्लेन करेंगे इस वीडियो में तुम्हें। तो पहले शुरू करते हैं SET में। तो SET डिक्लेयर कैसे करते हैं हम, SET यहाँ पे अंदर क्या आएगा, किस चीज का SET बनाना है, तो अंदर कुछ भी रख सकते हो तुम, एक चीज, कोई भी कंटेनर रख सकते हो, कोई भी डेटा टाइप रख सकते हो, कुछ भी रख सकते हो। तो यहाँ पे लेट से मैं स्ट्रिंग रख देता हूँ, ठीक है। एंड यहाँ पे हम आगे लिख देते हैं SET का नाम एस। यहाँ पे मैं कुछ भी रख सकता हूँ, इंटीजर भी रख सकता हूँ, यहाँ पे मैं सेट ऑफ SET भी बना सकता हूँ, काफी सारी चीजें हैं, ठीक है। तो कुछ भी रख सकता हूँ। तो यहाँ पे हम शुरू करते हैं सेट ऑफ स्ट्रिंग से। नेस्टिंग हम आगे की वीडियोस में देखेंगे कि नेस्टिंग मैप्स और sets में कैसे करते हैं, उसके ऊपर सेपरेट वीडियो बनाएंगे, इसमें बेसिक देखते हैं। तो ये क्या होगा हमारा सेट ऑफ स्ट्रिंग्स। अब SET क्या करता है, यूनिक एलिमेंट्स को स्टोर करता है। एंड ये जो नॉर्मल वाला SET है, जैसे नॉर्मल मैप क्या करता था, कीज के सॉर्टेड ऑर्डर में स्टोर करता था एलिमेंट्स को, वैसे ही SET जो होता है एलिमेंट्स को सॉर्टेड ऑर्डर में स्टोर करता है। जो जितनी भी मैं स्ट्रिंग्स डालूंगा इस मैप में, है ना, वो सारी स्ट्रिंग्स सॉर्टेड ऑर्डर में स्टोर होंगी। तो यहाँ पे मैं वैल्यूज डालूंगा कैसे SET में, तो यहाँ पे SET में वैल्यूज डालने के लिए फंक्शन यूज होता है SET डॉट इंसर्ट। तो यहाँ पे मैं अंदर डाल सकता हूँ SET dot insert A B C let से, राइट। फिर SET डॉट इंसर्ट यहाँ पे डाल देते हैं जेड वाई समथिंग, एक और वैल्यू डाल देते हैं। तो मैंने यहाँ पे तीन वैल्यूज डाल दी SET के केस में, ठीक है। तो ये तीन वैल्यूज हमारे SET में डल चुकी हैं अब, राइट। अब ये हमारा SET का इंसर्शन हो गया। एंड इसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी कितनी है, जैसे हमारे नॉर्मल मैप्स के केस में होती थी। तो मैप्स के केस में भी जो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी थी वही कॉरस्पॉन्डिंग हमारे sets के वर्जन में भी एप्लीकेबल है। तो यहाँ पे इंसर्शन की टाइम कॉम्प्लेक्सिटी क्या हो जाएगी, लॉग ऑफ एन।
वैसे ही अगर SET का कोई एलिमेंट एक्सेस करना हो तो वो क्या होगा, वो हमारी हो जाएगी, उसकी भी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी क्या हो जाएगी, लॉग ऑफ एन। अब मैप्स में ना हम दो तरीकों से वैल्यूज को एक्सेस कर सकते थे। मैप्स में हम क्या करते थे, ऐसा ब्रैकेट डाल के, जैसे हमारा एम मैप था तो ब्रैकेट डाल के हम ऐसे वैल्यू एक्सेस कर लेते थे। एंड दूसरा तरीका था क्या, डॉट फाइंड ऑपरेशन से हम वैल्यू एक्सेस कर सकते हैं, किसी पर्टिकुलर वैल्यू को एक्सेस करना है अगर हमें, है ना। तो वो SET में हम ये ऐसा ब्रैकेट वाला कोई ऑपरेटर एग्जिस्ट नहीं करता है। SET में अगर तुम्हें कोई पर्टिकुलर वैल्यू एक्सेस करनी है तो तुम्हें एस डॉट फाइंड का यूज करना पड़ेगा। तो एस डॉट फाइंड तुम यहाँ पे एक्सेस कर सकते हो ऐसे। एस डॉट फाइंड में तुम अंदर क्या डालोगे, यहाँ पे एबीसी लेट से मेरे को एक्सेस करना है तो यहाँ पे मैं एबीसी डाल दूंगा एंड यहाँ पे ये रिटर्न क्या करेगा, उस एलिमेंट का आइटरेटर। यहाँ पे ऑटो IT लिख देता हूँ मैं यहाँ पे, है ना, तो ये आइटरेटर हो गया। एंड ऑटो की जगह तुम पूरा SET इंट आइटरेटर IT भी लिख सकते हो, वो सेम ही चीज है। एंड मैंने आइटरेटर वाली वीडियो में ये सारी चीजें एक्सप्लेन कर रखी हैं। ये आइटरेटर क्या है, इस एलिमेंट का आइटरेटर होगा, अगर ये एग्जिस्ट करेगा तो उसका आइटरेटर आ जाएगा, एंड अगर एग्जिस्ट नहीं करेगा तो जैसे मैप में होता था डॉट एंड आइटरेटर आ जाएगा उस SET का, है ना। वैसे सेम मैप्स वाली चीज है। अब SET को प्रिंट कैसे करेंगे यहाँ पे हम, यहाँ पे प्रिंट फंक्शन को हम इंप्लीमेंट कर देते हैं, है ना। तो प्रिंट कैसे कर सकते हैं, दो तरीकों से, सेम जो हमने आइटरेटर से भी कर सकते हैं, I T is equal to S dot begin, I T not equal to S dot end, plus plus I T, and फिर वैल्यू कैसे प्रिंट करेंगे, स्टार ऑफ I T, क्योंकि यहाँ पे पेयर नहीं है तो स्टार ऑफ I T एक सिंगल वैल्यू है जो प्रिंट कर सकते हैं हम, ठीक है। एंड सीधा फॉर लूप भी लगा सकते हैं। फॉर लूप जो हमने रेंज बेस्ड लूप सीखे थे, तो रेंज बेस्ड लूप में क्या करेंगे, for string value in S, यहाँ पे सिंपली कर देंगे सी आउट एस एंडल, ये चीज कर देंगे। एंड दूसरा तरीका क्या है हमारा यहाँ पे, दूसरा तरीका हमारे यहाँ पे auto I T is equal to S dot begin, I T not equal to S dot end, plus plus I T, ठीक है। एंड यहाँ पे वैल्यू आउटपुट क्या कर देंगे, I T क्या है, आइटरेटर है, आइटरेटर की वैल्यू कैसे आएगी, स्टार यूज करके, तो यहाँ पे स्टार I T कर देंगे। तो ये दोनों सेम ही चीजें हैं, ठीक है। अब इसको हम प्रिंट फंक्शन कॉल करके भी देख सकते हैं। यहाँ पे मैं कर दूंगा प्रिंट एस, इसको कॉल किया, यहाँ पे सी आउट वैल्यू आएगा। तो तुम देख रहे हो हमारे दो बार SET प्रिंट हो गया, पहला ये वाले लूप से हमारा प्रिंट हुआ है A B C B C D Z S D F, and फिर दोबारा ये वाले सेकंड लूप से प्रिंट हुआ है, ये हमारा जो SET प्रिंट हो गया, ठीक है। एंड तुम देख रहे हो मैंने जेड एस डी एफ पहले इंसर्ट किया था, बट वो सॉर्टेड ऑर्डर में प्रिंट हुआ है तो बी सी डी पहले आया, ठीक है। तो SET क्या करते हैं, सॉर्टेड ऑर्डर में प्रिंट करते हैं हमेशा। तो यहाँ पे इस दूसरे लूप को हटा देते हैं, पहला लूप ही यूज करेंगे हम जनरली, एंड पहला ही तुम्हें भी यूज करना चाहिए क्योंकि छोटा होता है लिखने में, है ना। यहाँ पे अब इस फाइंड को भी यूज करके देख लेते हैं। तो यहाँ पे फाइंड का यूज कैसे करेंगे, if I T not equal to S dot end. यहाँ पे मैंने ये चेक क्यों डाला है, क्योंकि मैंने तुम्हें बताया था जब भी तुम डॉट एंड पे कुछ ऑपरेशन ट्राई करोगे ना तो तुम्हारा सेगमेंटेशन फॉल्ट आने का चांस होता है। तो डॉट एंड को तुम्हें कभी भी यूज नहीं करना चाहिए। तो यहाँ पे हमेशा चेक लगाते हैं हम, क्योंकि अगर वैल्यू एग्जिस्ट नहीं करेगी SET के अंदर तो, तो ये I T की वैल्यू डॉट एंड हो जाएगी ना। एंड हमें ऑपरेशन तभी करना है जब वैल्यू एग्जिस्ट नहीं करती है। तो यहाँ पे मैं क्या करूंगा, सी आउट स्टार I T. तो ऐसे हम डायरेक्टली वैल्यू को ही एक्सेस करनी हो तो डायरेक्टली ऐसे कर लेंगे। तो तुम देख रहे हो यहाँ पे एबीसी आ गया है, एंड let's say यहाँ पे एबीसीडी डाल देता हूँ तो कुछ भी प्रिंट नहीं होना चाहिए यहाँ पे, है ना। तो एबीसीडी डाल दिया तो कुछ भी प्रिंट नहीं होगा।
तो तुम देख रहे हो ये खाली हो गया है, तो कुछ भी प्रिंट नहीं हुआ है क्योंकि जो IT की वैल्यू है वो एस डॉट एंड आ चुकी है। अब इसकी भी जो कॉम्प्लेक्सिटी है O of log of n है, ठीक है, ये O of log of n time complexity है इसकी भी। अब यहाँ पे यूनिक एलिमेंट्स इंसर्ट होते हैं SET के अंदर, जैसे मैप्स के कीज, कीज क्या होती थी, यूनिक होती थी, तो यहाँ पे एस डॉट इंसर्ट, यहाँ पे अगर मैं दोबारा एबीसी करूंगा, है ना, यहाँ पे अगर दोबारा एबीसी कर दूं मैं एंड इस प्रिंट एम को कॉल, प्रिंट एस को कॉल करता हूँ और इसको एग्जीक्यूट कर देते हैं, तो तुम देख रहे हो तीन ही एलिमेंट प्रिंट हुए हैं, एबीसी दो बार इंसर्ट नहीं हुआ है। तो SET क्या करता है, यूनिक एलिमेंट्स को स्टोर करता है, सेम जैसे मैप्स करते थे। अब सिमिलरली SET में भी इरेज फंक्शन होता है जैसे मैप में होता था। यहाँ पे सी आउट की जगह मैं क्या कर सकता हूँ, एस डॉट इरेज, एंड यहाँ पे मैं I T पास कर सकता हूँ, आइटरेटर पास कर सकता हूँ। तो इसको अगर मैं प्रिंट करने की ट्राई करूंगा तो तुम देखो कुछ भी डिलीट नहीं होगा क्योंकि एबीसीडी तो मैप में ही नहीं है, तो पूरा मैप प्रिंट हो गया है। बट यहाँ पे अगर मैं एबीसीडी की जगह एबीसी कर दूँ तो तुम देखोगे यहाँ पे एबीसी हमारा डिलीट हो जाएगा मैप में से, तो मैप में दो एलिमेंट प्रिंट हो गया यहाँ पे, ठीक है। तो ये हमारा S dot erase I T ऐसे यूज कर सकते हैं। एंड एस डॉट इरेज एक और तरीका है, एस डॉट इरेज मैंने तुम्हें लास्ट वीडियो में बताया था, दो एलिमेंट्स लेता है, डायरेक्टली आइटरेटर भी ले सकता है एंड डायरेक्टली क्या करता है, डायरेक्टली वो क्या करेगा, एक वैल्यू भी ले सकता है। तो एस डॉट इरेज यहाँ पे मैं क्या करूंगा, डायरेक्टली लेट से एबीसी पास कर देता हूँ, है ना, तो वो क्या करेगा, एबीसी को डिलीट कर देगा, डायरेक्टली दोनों चीजों से काम करता है। तो यहाँ पे तुम देख रहे हो दोबारा एबीसी पास हो गया, एबीसी डिलीट हो गया। तो अगर मैं बीसीडी पास कर देता हूँ तो तुम यहाँ पे देखोगे बीसीडी डिलीट हो जाएगा एंड एबीसी हमारा रह जाएगा, तो दो एलिमेंट का SET प्रिंट हो जाएगा, तो ये हमारा एबीसी रह गया है। तो ऐसे एस डॉट इरेज काम करता है, आइटरेटर भी इनपुट में ले सकता है एस डॉट इरेज और एक स्ट्रिंग भी इनपुट में ले सकता है। अब इसके रिलेटेड एक क्वेश्चन देख लेते हैं sets के रिलेटेड। तो सेम ही क्वेश्चन जो हमने मैप्स में किया था, बट इसमें फ्रीक्वेंसी प्रिंट नहीं करनी है, बस हमें काफी सारे इनपुट में स्ट्रिंग्स आ रही है, हमें यूनिक स्ट्रिंग्स प्रिंट करनी है सॉर्टेड ऑर्डर में। तो हम क्या कर सकते हैं, मैप्स का भी यूज कर सकते हैं, बट मैप्स का यूज क्यों करना है अगर हमें फ्रीक्वेंसी या कुछ और चीज नहीं मांगी है, तो हम डायरेक्टली क्या कर सकते हैं, यहाँ पे सेट ऑफ स्ट्रिंग डिक्लेयर करेंगे एस, हम क्या करेंगे int n c in n for int i is equal to zero i less than n plus plus i string s. तो हमने यहाँ पे एस का इनपुट ले लिया, यहाँ पे स्ट्रिंग का इनपुट ले लेते हैं एंड यहाँ पे क्या कर देंगे S dot insert S T R, ये हो गया। अब हमें यहाँ पे क्या बोला है, सारी स्ट्रिंग क्या प्रिंट करनी है सॉर्टेड ऑर्डर में, लेक्सिकोग्राफिकल ऑर्डर में, है ना। तो यहाँ पे बस पूरे SET को प्रिंट कर देंगे क्योंकि SET ऑलरेडी सॉर्टेड होता है। तो यहाँ पे SET को कैसे प्रिंट करेंगे, for auto value in S C out value endl. तो तुम देख रहे हो हमारी यहाँ पे चार स्ट्रिंग्स प्रिंट हो गई हैं यूनिक, जो हमारे एट साइज की स्ट्रिंग्स दी गई थी हमें, उनमें से चार स्ट्रिंग्स प्रिंट हो गई हैं। तो ऑल्दो अगर तुम STL के बिना इस क्वेश्चन को करने का ट्राई करोगे तो ये काफी डिफिकल्ट क्वेश्चन बन जाएगा यूनिक स्ट्रिंग्स को निकालना। तो ये तुम देख रहे हो STL से कितना ईजी हो गया है एंड STL के बिना हो जाएगा ये क्वेश्चन, बट तुम देख रहे हो वो क्वेश्चन का कोड का जो लेंथ है ऑलमोस्ट सौ लाइन का कोड बन जाएगा वो, सौ डेढ़ सौ लाइन का कोड। एंड यहाँ पे तुम बस दस बीस लाइन में उस पूरे कोड को लिख पा रहे हो, काफी ईजी बन जाता है STL के साथ ये सारी चीजें, ठीक है। अब इसके बाद हम डिस्कस करते हैं Unordered SET. अब SET में क्या था, हमारे ये जितने भी सारे ऑपरेशन थे, फाइंड ऑपरेशन, इरेज ऑपरेशन, है ना, ये हमारा इंसर्ट ऑपरेशन या फिर एक्सेस करने का जो वैल्यू है, ये सारी टाइम कॉम्प्लेक्सिटीज हमारी लॉग ऑफ एन थी, क्योंकि इंटरनल इंप्लीमेंटेशन हमारी sets की भी कैसे होती है, रेड ब्लैक ट्रीज को यूज करके होती है। तो रेड ब्लैक ट्रीज क्या होते हैं, ट्रीज होते हैं जो सेल्फ बैलेंसिंग ट्रीज, जो लॉग एन में ऐसे इंसर्शन हैंडल करते हैं। बट यहाँ पे हमारे आते हैं Unordered SET. तो Unordered SET को हम ऐसे डिक्लेयर कर सकते हैं। तो सेम जो SET और तो सेम जो मैप और Unordered मैप में जो डिफरेंस था वही सेम डिफरेंस SET और Unordered SET में भी होता है। तो ये जितनी भी टाइम कॉम्प्लेक्सिटीज है ये सारी इंसर्शन की टाइम कॉम्प्लेक्सिटीज ओ ऑफ वन हो जाएंगी, है ना। एंड इसके बाद यहाँ पे ये जो फाइंड की टाइम कॉम्प्लेक्सिटी है ये भी ओ ऑफ वन हो जाएगी, ठीक है। तो ये हमारा सारा टाइम कॉम्प्लेक्सिटीज ना ओ ऑफ वन हो जाएंगी यहाँ पे। तो हम Unordered SET का कहाँ पे यूज करना चाहिए, जहां पे जब तुम्हें बस ऑर्डर मैटर नहीं कर रहा है, तुम्हें बस ये चेक करना है कि SET में कोई वैल्यू प्रेजेंट है कि नहीं, मतलब बस प्रेजेंस का चेक करना है कि ये वैल्यू किसी हमें चीज में प्रेजेंट है या नहीं है, बस ये चीज चेक करनी है। तो तुम Unordered SET का यूज कर सकते हो, जहां पे ऑर्डरिंग मैटर नहीं कर रही है तुम्हारे लिए, तो वहां पे Unordered SET का यूज तुम्हें करना चाहिए। तो Unordered SET का अगर क्वेश्चन तुम्हें देखे तो यहाँ पे लेट्स से हमें ये क्वेश्चन दिया गया, given n strings and q queries, in each query you are given a string, print yes if the string is present, else print no. तो यही वाला कोड हम यहाँ पे कॉपी कर लेते हैं। तो यहाँ पे क्या करेंगे, SET को हम कन्वर्ट कर देंगे Unordered SET में, और यहाँ पे सिंपली सेम तरीके से इनपुट आएगा, बिल्कुल सेम तरीके से। बस यहाँ पे हमें नीचे क्या करना है, क्वेरीज इनपुट लेनी है, Q queries, int Q, C in Q. यहाँ पे एक और क्वेरी डाल देते हैं लेट से थ्री, और एक और स्ट्रिंग डाल देते हैं जो प्रेजेंट नहीं है, तो लेट से A B C D E F डाल दी मैंने स्ट्रिंग, ठीक है। अब यहाँ पे क्यू क्वेरीज को इनपुट ले लेते हैं, तो वाइल क्यू माइनस माइनस, तो ये क्वेरी में मैंने स्ट्रिंग इनपुट ले ली। अब मेरे को चेक करना है कि ये स्ट्रिंग प्रेजेंट है, अगर, अगर प्रेजेंट है तो येस प्रिंट कर दो, अगर नहीं प्रेजेंट है तो नो प्रिंट कर दो। वो कैसे करूंगा, यहाँ पे फाइंड ऑपरेटर का यूज करेंगे, फाइंड फंक्शन का यूज करेंगे। तो यहाँ पे मैं करूंगा if S dot find S T R is equal equal S dot end. अगर एस डॉट एंड के बराबर है, मतलब वो वैल्यू प्रेजेंट नहीं है, है ना, तभी तो एस डॉट एंड आया, नहीं तो उसका आइटरेटर आ जाता उस वैल्यू का। तो यहाँ पे मैं कर दूंगा सी आउट नो। एल्स के केस में अगर प्रेजेंट है तो वो एस डॉट एंड के बराबर नहीं होगा, तो सी आउट क्या कर देंगे, येस। तो ये हमारा क्वेश्चन है, इसको कोड को एग्जीक्यूट करके देख लेते हैं हम। तो तुम देख रहे हो ये येस येस और नो प्रिंट हो गया, मतलब एबीसी प्रेजेंट था, जी एच जे प्रेजेंट था एंड ये प्रेजेंट नहीं था हमारी गिवन स्ट्रिंग्स में। तो ये सिंपल सा क्वेश्चन है। यहाँ पे तुम sets भी यूज कर सकते हो, बट SET से क्या होगा, एक्स्ट्रा ये डॉट इंसर्ट लॉग एन बन जाएगा, ये एस डॉट फाइंड भी लॉग एन बन जाएगा, है ना। बट अभी ये ऑपरेशंस क्या है, ओ ऑफ वन ऑपरेशंस है Unordered SET के केस में। एंड Unordered SET के केस में भी यहाँ पे ये जो इंटरनल इंप्लीमेंटेशन है, हैश टेबल्स यूज होते हैं, जैसे Unordered Maps में भी हैश टेबल्स यूज होते थे। एंड मैंने तुम्हें एक और डिफरेंस बताया था कि Unordered मैप में जो कीज होती हैं वो तुम कॉम्प्लेक्स डेटा स्ट्रक्चर नहीं रख सकते, जैसे यहाँ पे तुम पेयर्स नहीं रख सकते थे Unordered Maps के केस में। तो वैसे ही वो डिफरेंस Unordered Sets में भी है कि यहाँ पे तुम यहाँ पे पेयर नहीं रख सकते, तो यहाँ पे तुम पेयर नहीं रख सकते, इंट इंट, है ना। यहाँ पे तुम SET नहीं रख सकते, SET ऑफ इंट नहीं रख सकते, ये सब चीजें नहीं कर सकते हो। यहाँ पे तुम बेसिक डेटा टाइप रख सकते हो, जैसे इंटीजर हो गया हमारा, डबल, फ्लोट, स्ट्रिंग्स रख सकते हो, ये सब चीजें रख सकते हो, बट कॉम्प्लेक्स हमारे यहाँ पे चीजें नहीं रख सकते। क्यों? क्योंकि उनके hash functions inbuilt C plus plus में डिफाइंड नहीं है, जो स्टैंडर्ड लाइब्रेरीज है उनमें डिफाइंड नहीं है। एक्सटर्नल लाइब्रेरीज जो competitive programming में तुम डायरेक्टली यूज नहीं कर सकते, एक बूस्ट करके एक लाइब्रेरी आती है, तुम उसको competitive programming में ऐसे यूज नहीं कर सकते हो। तो उस, उन लाइब्रेरीज में ऐसे हैश फंक्शंस डिफाइंड है, sets के लिए या पेयर्स के लिए, इन सब चीजों के हैश फंक्शन डिफाइंड है।
उनको यूज करके तुम ऑल दो इन चीजों को यूज कर सकते हो, या फिर तुम कोड में यहाँ पे अगर तुम्हें कॉम्पिटिटिव प्रोग्रामिंग में यूज करना है तो इनका डायरेक्टली तुम्हें हैश फंक्शन डिफाइन खुद से करना पड़ेगा, sets का या पेयर्स का, या भी किस, किसी भी चीज को जो तुम unordered SET में डालना चाहते हो उस चीज का हैश फंक्शन तुम्हें खुद से डिफाइन करना पड़ेगा। बट मोस्ट केसेस में तुम्हें ऐसी जरूरत नहीं पड़ेगी, तुम उन केसेस में डायरेक्टली sets को यूज कर लो तो तुम्हें इतना फर्क नहीं पड़ने वाला है। बट जहां पे सिंपल डेटा टाइप्स हैं, जब तुम्हें प्रेजेंस चेक करनी है बस, तो unordered sets का यूज करो क्योंकि ओ ऑफ वन है सारी की सारी चीजें। अब हम बात करते हैं तीसरे SET के बारे में, हमारा जो है MultiSet। तो MultiSet जैसे मल्टी मैप का मैंने तुम्हें बताया था कि कीज जो होती है मैप में वो मल्टीपल कीज अलाउड होती है, वैसे ही हमारा MultiSet है। तो MultiSet क्या करता है ना, हमें मल्टीपल वैल्यूज अलाउ करता है SET में इंसर्ट करने को। तो MultiSet अगर मैं यहाँ पे रख दूं, यहाँ पे MultiSet, तो ऐसे MultiSet डिक्लेयर होगा हमारा, एंड यहाँ पे अंदर स्ट्रिंग रख देते हैं, ठीक है। तो ये MultiSet डिक्लेयर हो गया। अब MultiSet में ये सारे O of one operation log N में कन्वर्ट हो जाते हैं क्योंकि ये इंटरनली ट्रीज का यूज करता है, रेड ब्लैक ट्रीज का। तो ये सारे के सारे ऑपरेशन दोबारा लॉग एन हो जाएंगे। बट ये हमें अलाउ क्या कर रहा है, मल्टीपल वैल्यूज को इंसर्ट करने का अलाउ कर रहा है। तो यहाँ पे जैसे मैंने एबीसी एबीसी दो बार इंसर्ट किया था, है ना, तो SET के केस में क्या हो रहा था, ये एक ही बार इंसर्ट हुआ। Unordered SET के केस में भी एक ही बार इंसर्ट हुआ, बट MultiSet के केस में ये हमारा जो इंसर्शन है ये दो बार हो जाएगा। तो अगर मैं इसको तुम्हें प्रिंट करके दिखाऊं यहाँ पे, तो लेट से मैं ये प्रिंट कर देता हूँ, इसको कमेंट कर देते हैं, तो इसको प्रिंट करते हैं, यहाँ पे SET की जगह MultiSet लिख देते हैं ऊपर। तो तुम देख रहे हो यहाँ पे एबीसी दो बार प्रिंट हो गया है। तो बेसिकली डुप्लीकेट्स अलाउड है। एंड multisets का काफी यूज आता है, सबसे इंपॉर्टेंट जो यूज होता है STL में ना एक चीज होती है प्रायोरिटी क्यू करके। प्रायोरिटी क्यू क्या होती है, बेसिकली सॉर्टेड ऑर्डर में चीजों को स्टोर करती है एंड मल्टीपल चीजों को स्टोर कर सकती है। तो प्रायोरिटी क्यू की जगह ना तुम multisets को यूज कर सकते हो। एंड मैं जनरली खुद भी प्रायोरिटी क्यू यूज नहीं करता हूँ। प्रायोरिटी क्यू के बारे में हम डायरेक्टली जानेंगे ग्राफ्स में, जब हम डाइजेक्स्ट्रास या ब्रेथ फर्स्ट सर्च ये वाली चीजें पढ़ेंगे, है ना, उधर प्रायोरिटी क्यू का यूज होता है। तो उधर मैं डायरेक्टली multisets का यूज करता हूँ। multisets काफी ईजी टू यूज होते हैं as compare to priority queues, ऐसा मुझे पर्सनली लगता है। तो वहां पे डायरेक्टली तुम multisets का यूज कर सकते हो एंड यहाँ पे मल्टीपल वैल्यूज अलाउड है। अब यहाँ पे ना काफी दो चार इंटरेस्टिंग चीजें हैं multisets के केस में। तो पहले तो हम देखते हैं फाइंड ऑपरेशन। तो फाइंड ऑपरेशन क्या करता है ना, यहाँ पे पहले वैल्यू का आइटरेटर रिटर्न करेगा, पहली वैल्यू का आइटरेटर। तो यहाँ पे जैसे दो एबीसी है ना, तो पहले जो एबीसी है उसका आइटरेटर रिटर्न करता है, जो हमारा जो एस डॉट फाइंड है, अगर डुप्लीकेट्स प्रेजेंट हैं इस केस में, ठीक है। तो यहाँ पे एस डॉट इरेज जब तुमने I T किया, तो लेट से अब मैंने क्या किया, एबीसी फाइंड किया, S dot erase I T किया। मैंने एस डॉट इरेज में दो चीजें पास कर सकता हूँ, वैल्यू और आइटरेटर दोनों, ठीक है, ये दोनों चीजें पास कर सकता हूँ। पहले देखते हैं आइटरेटर वाला केस। आइटरेटर वाले केस में मैंने क्या किया, आइटरेटर फाइंड कर लिया। अब इसके बाद मैं पास कर रहा हूँ यहाँ पे, अगर प्रेजेंट है वैल्यू तो डॉट एंड वाला कंडीशन हमारा ये फॉल्स हो जाए, ट्रू हो जाएगा।
तो यहाँ पे एस डॉट इरेज एग्जीक्यूट होगा। एंड अगर इस कोड को अब मैं चलाता हूँ अब, तो तुम देख रहे हो एक ही एबीसी डिलीट हुआ है। बेसिकली उसने किया क्या, उस आइटरेटर वाली पोजीशन पे जो वैल्यू थी उसको डिलीट कर दिया है, ठीक है, यही उसने किया है। उस आइटरेटर वाली पोजीशन पे उसने वैल्यू को डिलीट कर दिया है, यही हुआ है। बट अगर यहाँ पे तुम डिलीशन ऐसे नहीं करते हो, बेसिकली तुम वैल्यू से डिलीट करते हो, जो दूसरा हमारा तरीका है यहाँ पे ये वाला तरीका। एंड यहाँ पे अगर मैं एबीसी डालता हूँ, ठीक है, अब अगर इस कोड को मैं एग्जीक्यूट करूंगा तो तुम देख रहे हो यहाँ पे एबीसी सारे के सारे डिलीट हो गए हैं। तो यहाँ पे एक बहुत इंपॉर्टेंट हमारी चीज हमें पता चलती है कि जब तुम आइटरेटर पास करते हो तो उस आइटरेटर पे जो वैल्यू है, उस आइटरेटर पे जो वैल्यू है वो वाली वैल्यू डिलीट होती है। तो जब एस डॉट फाइंड किया तो अगर एबीसी मल्टीपल टाइम्स ही प्रेजेंट है तो एस डॉट फाइंड क्या करता है, वो पहली वैल्यू का आइटरेटर रिटर्न करता है। तो जो आइटरेटर है वो तो किसी एक वैल्यू को ही पॉइंट करेगा ना। अब जब एस डॉट इरेज में मैंने आइटरेटर पास किया तो सिर्फ वो वाली वैल्यू डिलीट हुई जिसको वो आइटरेटर वो पॉइंट कर रहा था, राइट। बट जब मैंने सीधा वैल्यू पास करी तो उसने वो सारी की सारी वैल्यूज डिलीट कर दी। तो एस डॉट इरेज में अगर वैल्यू पास करोगे तो अगर वो प्रेजेंट मल्टीपल टाइम्स है वो वैल्यू, जैसे यहाँ पे एबीसी दो बार हमने इंसर्ट किया था तो वो दोनों की दोनों वैल्यूज डिलीट हो जाएंगी। बट अगर तुम्हें एक ही वैल्यू डिलीट करनी है, काफी सारे केसेस में तुम्हें एक ही वैल्यू डिलीट करनी रहेगी, तो तुम कभी भी ये गलती से मत यूज कर लेना। काफी लोग ये गलती कर देते हैं, ये तुम्हें नहीं करना चाहिए। तुम्हें ये वाला तरीका यूज करना है डिलीशन का। इससे क्या होगा, हमारा सिर्फ एक ही वैल्यू डिलीट होगा मल्टी सेट से। बाकी सारी चीजें मल्टी सेट्स के अंदर भी सेम ही है। अगर तुम्हें साइज जानना है तो एस डॉट साइज से तुम्हें साइज मिल जाएगा, एस डॉट क्लियर से तुम्हारा वही सेम पूरा मल्टी सेट क्लियर हो जाएगा। ये सारे सारे कंटेनर्स के लिए कॉमन फंक्शन है जो यूज कर सकते हैं। एंड हमारे मल्टी सेट्स में सारे ऑपरेशंस लॉग एन होते हैं generally, insertion, access, find, erase, ये सारे लॉग एन ऑपरेशंस हैं। एंड जब तुम इरेज में वैल्यू पास करते हो ना, इंटरनली पता क्या होता है, इंटरनली वो भी पहले आइटरेटर ही फाइंड करता है, ठीक है। एंड तब तक आइटरेटर फाइंड करता रहता है जब तुम वैल्यू पास करते हो, जब तक उसके उसको आइटरेटर मिलना बंद नहीं हो जाता। तो ये थे हमारे मल्टी सेट्स। तो हमने यहाँ पे तीन चीजें डिस्कस कर ली, sets, unordered sets and multi sets. तो I hope तुम सबको ये पूरा अच्छे से समझ आ गया हो। और तुम्हें कोई भी डाउट है तो नीचे बस कमेंट कर देना, या फिर डायरेक्टली Discord में तुम ज्वाइन करके मेरे को डायरेक्टली टैग करके कोई भी डाउट पूछ सकते हो। बेसिक एल्गोरिदम्स वगैरह हैं। तो अगर तुमने टाइम कॉम्प्लेक्सिटी हमारी लॉग ऑफ एन थी, क्योंकि ये सारी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी हमारी लॉग ऑफ एन थी, क्योंकि इंटरनल इंप्लीमेंटेशन हमारी इसकी क्या होती है, sets की भी, क्योंकि इंटरनल क्योंकि इंटरनल इंप्लीमेंटेशन हमारी sets की सबसे पहली वाली वैल्यू का रिटर्न करता है। तो जो तो एस डॉट फाइंड क्या करता है वो?